नमस्कार फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई चैनल फ्रेंट्स यह हमारे पास कपड़े का छोटा सा टुकड़ा है इसको हमने फोर लेयर में फोल्ड किया है तो इससे मैं आज आपको गर्मी के लिए स्पोर्स बराबनाना बताऊंगी बहुत ही आसान तरीके के साथ तो इधर साइड में हम लेंगे 5 इंच यह इधर से फोल्ड वो ओपन साइड है फोल्ड साइड में हम लेंगे 3 इंच अब इनको आपस में मिला देंगे एक दूसरे पॉइंट्स को दूसरी साइड से भी अब फ्रेंड्स वीडियो को लाश तक जरूर देखेगा और इसमें बताइएगा कि आपको कौन-कौन सा स्टेप सबसे अच्छा लगया है और कहां आपको कुछ समाज में नहीं आया है तो उसका मैं आपको जवाब जरूर दूंगी कमेंट में तो यहां पर नीचे की साइड में हमने वन इंच पर मार्किंग किया है उपर हम करेंगे 0.5 इंच पर एक बार इसको और हमने आपको फोल्ड कर लिया था यहां जो मार्गिंग के बाहर कपड़ा था उसको कट करके हटा देंगे और इसको हम सिधा करेंगे जहां से थोड़ा ज्वाइन्ट रह गया है उसको कट कर लेंगे और फ्रेंज आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें कुछ इस परकार का दिखाई देगा और नौटिफिकेशन को भी जरूर ओन करें ताकि आपके पास लेटेस्ट वीडियो पहुंशती रहें तो आप इसको हम यहां पर रखेंगे साइड वाले को और यहां पर सिलाई लगा देंगे अच्छी लगती है वीडियो तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा और आपको लगता है कि वीडियो सेर करने लाइक है तो सेर भी करें अग दूसरी साइड में भी हम इसी परकार से सिलाई लगा लेंगे इसके बाद हम दो इलास्टिक लेंगे थर्टीन इंच लेंध के हैं आप इसको यहाँ पर रखेंगे जहाँ पर सिलाई का सेंटर आया है और ओपर से दूसरा पीस रखेंगे और यहाँ से सिलाई लगा देंगे इसमें हमको अंदर की साइड हाफ हिंच कपड़ा छोड़ते हुए सिलाई लगाना है अब इधर से भी सिलाई लगाएंगे और फ्रेंज इसमें आपको कोई नया डिजाइन चाहिए तो भी आप जरूर बताएगा दूसरी एलास्टिक को भी वहीं सिलाई के उपर रखते हुए इधर से हम सिलाई लगा लेंगे अब यहाँ पर छोटे-छोटे कट लगाएंगे सिलाई को सेफ रखेंगे हाँ पर और निचे की साइड में भी हम सिलाई लगा देंगे अब इसको राइट साइड में टर्न करेंगे इसके बाद हम इसका साइड नाप लेंगे यहाँ पर यह 4.5 इंच है तो हम यहाँ पर 5.5 इंच विर्थ और 10 इंच लेंद का एक पीस लेंगे दोनों साइडों से सिलाई लगा लेंगे और जिधर से फोल्ड साइड था उसको कट कर लेंगे यह दो पीस हमने ऐसे रेडी किये हैं यहाँ पर 7 इंच लेंद का हमने 1.5 इंच विर्थ का यहाँ पर इलास्टिक लिया है और इन दोनों पीसों को हम ऐसे रखेंगे दो पीस लेने हैं हमको इदर सिलाई लगा के राइट साइड में टर्न करेंगे और दूसरे में भी हम इसी परकार से इसको रखते हुए सिलाई लगा लेंगी यह उसका बैक साइड रेडी हो रहा है बराका अब इसको अंदर की साइड मोड लेंगे और जो इसका साइड था उसको अंदर की साइड में डालेंगे और यहां पर सिलाई लगा लेंगे मैं अंदर डालते हुए अच्छी सिलाई लगाएंगे आप दोनों साइड़ों में अब जो यह सॉल्डर वाला हमने इलास्टिक लगाया है इसको पीछे हम क्रॉस में अटेच करेंगे जैसे आपको यहां पर दिखाया है इसी परकार क्रॉ कोर्स बराबन करके रेड़ी हो गया है बहुत ही कम समय में और बहुत ही इजी तरीके के साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसको लाइक शेयर जरूर करें कमेंट भी करके बताएं और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें थे हैं